नमस्कार महत्वाकांक्षी छात्र एवं दर्शकगण, ग्रोथ मोड UPSC के सनदी सेवा एवं प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है प्रतिदिन प्रदर्शित होने वाले संशोधित संपादकीय विश्लेषण के आज के यानी 30 जुलाई 2021 के सत्र में मैं ध्रुव जानी आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसे आपको मालूम है, हमने इस महीने की 27 तारीख से जो संपादकीय लेखों की चर्चा है वो संयुक्त रूप से हम यहाँ अब ला रहे हैं, यानी कि प्रतिदिन अब एक ही वीडियो संशोधित संपादकीय विश्लेषण के सत्रों की बात करेगा। अन्यथा हम लोग विषयवार, हम लोग एडिटोरियल वार यानी कि लेख के अनुसार हम लोग यहाँ वीडियो के ऊपर चर्चा करते थे, मगर अब 27 तारीख से ये चर्चा संयुक्त कर दी गई है। इसके काफ़ी सारे उद्देश्य है और इन फेरफारों से काफ़ी सारे फायदे भी मिल रहे हैं, क्योंकि स्टैटिक जो सब्जेक्ट है वो भी पैरेलल अब धीरे धीरे ग्रोथ मोड UPSC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर शुरू होने वाला है। प्लस जो एडिटोरियल से जो उनकी बातें हैं वो यहाँ तो उसकी चर्चा होगी ही होगी, मगर इसके जो डॉक्यूमेंट्स है वे हमारी वेबसाइट के ऊपर अपलोड होने वाले हैं, यानी कि आप गूगल के ऊपर से भी आप लोग जो है ब्लॉग सर्चेस भी कर सकते हैं। यह सारी चीज़ें यहाँ जो वैल्यू एडेड कंटेंट है जिसकी चर्चा होती है वो सारी चीज़ें वहाँ हम लोग प्रदर्शित करने वाले हैं। तो काफ़ी सारे इसके उद्देश्य है। तो इसी के तहत दिन में एक बार यहाँ एडिटोरियल्स की चर्चा होगी, जिनमें हमारे करंट अफेयर्स तो कवर होने ही है, मगर साथ ही में हमारी जो अन्य स्किल्स है जो हमारी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहती है, जैसे आंसर राइटिंग है, जैसे एसे राइटिंग है, कन्विंसिंग पावर है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम लोग यहाँ से गेन करने का प्रयास करेंगे। आज एक मुद्दे के ऊपर बात करनी है कि महत्वपूर्ण लेख छपा है जो कि timesofindia का है और civilservicereforms के बारे में बात करता है, यानी कि जो सनदी सेवाएं है जिसके लिए आज हम लोग मेहनत कर रहे हैं, तैयारियां कर रहे हैं, वही सनदी सेवाओं में अब फेरफार की ज़रूरत है, समय की मांग है। समझना है आज के इस समय में ये बहुत ही क्रूशियल ये मुद्दा रहेगा, क्योंकि जो विरासत, जो लेगेसी हमें मिली है सिविल सर्विसेज में, वो दरअसल कॉलोनियल है और ये आउटडेटेड हो गई है, एक्सपायर्ड हो गई है। तो यहाँ अब इस ग्लोबलाइजेशन के समय में नया एक सिविल सर्विस का जो सुधार है वो यहाँ लाना ज़रूरी है। किन किन तरीके से यह सुधार लाया जाए या, या ये सुधार के कौन से कंपोनेंट्स रहेंगे, इन सारी चीज़ों की बात हम लोग यहाँ पूरी चर्चा में करने वाले हैं। देखेंगे जैसे यहाँ दृश्यमान है associate subject GS paper 2, जो UPSC का जो मेंस का सिलेबस है उसमें GS paper 2 and in that it is dealing with role of civil services and democracy, यानी कि एक लोकतांत्रिक देश में जो सनदी सेवाएं हैं उनका क्या रोल रहना चाहिए, उनका क्या फंक्शन रहना चाहिए, देखेंगे।
वैसा विशाल मुद्दा है तो यहाँ कार्यसूची के तहत इसके ऊपर बात करेंगे और परीक्षा लक्ष्य बात होगी। देखिए आपको यह प्रतीकात्मक इमेज जो सबको दृश्यमान है, civil service reforms and they are crucial in the times. देखेंगे पाँच बिंदु के तहत हमें यह पूरा मुद्दा देखना है। सबसे प्रथम वाई न्यूज़ की बात करेंगे, चर्चा में क्यों है। फिर उसके बाद इंट्रोडक्शन में उसके बारे में देखेंगे कि यह सनदी सेवा, यह सिविल सर्विसेज जो है वो दरअसल है क्या, और उसके बाद उसके इवोल्यूशन के बारे में चर्चा करेंगे, जो उत्क्रांति हुई, जो डेवलपमेंट हुआ है। जैसे अगर हम भारत के संदर्भ में देखें तो प्राचीन समय से हमें ब्यूरोक्रेटिक जो संरचना है, जो किसी भी संस्था में होनी चाहिए, वो हमें देखने को मिलती है, तो उसके बारे में कुछ देखेंगे। फिर बाद में मध्य युग और आज के अर्वाचीन यानी कि मॉडर्न युग में, आधुनिक युग में क्या परिस्थिति है वो भी देखना है। फिर elements afflicting Indian civil services यानी कि जो चैलेंजेस है भारत के इस सनदी सेवाओं के रिफॉर्म्स में, उनको देखने का प्रयास करेंगे और क्यों ये रिफॉर्म्स ज़रूरी है वो भी यहाँ ही देखेंगे। And after that we are going through components of civil service reforms. अगर रिफॉर्म्स करने हैं तो कौन कौन से कंपोनेंट होने चाहिए, किस तरीके से यह जो रिफॉर्म्स का एग्जीक्यूशन है वो होना चाहिए, वो यहाँ देखना है। और आखिरी में चेंज इन माइंडसेट, यानी कि अब एक माइंडसेट डेवलप करने की ज़रूरत है कि नया जो आधुनिक सिविल सर्विसेज का जो रोल है वो कैसा रहेगा और क्या रहेगा। तो within this particular schedule we are going to discuss one by one. देखेंगे वाई न्यूज़, तीन बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम it is a long pending debate surfaced again. काफ़ी सालों से, तकरीबन दो या ढाई दशक से यह दलील जो है वो चल रही है कि क्या सिविल सर्विसेज में किसी भी प्रकार के रिफॉर्म्स लाने चाहिए, नहीं लाना चाहिए, लाना चाहिए तो कैसे लाना चाहिए, क्यों लाना चाहिए, ठीक है, इत्यादि चीज़ों की बातें होती होती रहती है। यह फिर से सरफेस के ऊपर आई है बात। दूसरा बिंदु देखें तो India is experiencing jet lag due to colonial era. Yes, and due to colonial era civil administration structure, यानी कि जो फिरंगियों के द्वारा जो यहाँ प्रस्थापित किया गया था अंग्रेजों के द्वारा, वही आज़ादी के बाद हमने वही पूरा का पूरा जो है वो कॉपी पेस्ट किया है, उसमें किसी भी प्रकार का कोई स्ट्रक्चरल फेरफार, कोई स्ट्रक्चरल रिफॉर्म नहीं किया है, फिर उसके बाद एक्सेप्ट नहीं किया है, ठीक है। तो एक प्रकार से ओल्ड होने के जो है वजह से, क्योंकि उन्होंने ये जो सारा एस्टेब्लिशमेंट किया था वो एटीन्थ सेंचुरी नाइनटीन्थ सेंचुरी में किया था, ठीक है, तो काफ़ी पुराना होने की वजह से भारत जो है वो एक जेट लैग का अनुभव कर रहा है। And through Karmayogi mission, if you remember mission Karmayogi, which is dedicated to civil services in India and was inaugurated by Pradhan Mantri Narendra Modi, ठीक है, तो उसके तहत यह पूरा रिफॉर्म जो है वो लाने की कोशिश सरकार भरपूर कर रही है और उसके लिए तीन मेंबर्स की एक टास्क फोर्स का भी निर्माण कर दिया है।
Through mission Karmayogi attempt to come out with major bureaucratic reform. Three member task force has been created. ठीक है, इसके लिए एक टास्क फोर्स का गठन भी किया गया है और आशा है कि ये कुछ ऐसा अहवाल पेश करे सरकार को कि सरकार उसके ऊपर त्वरित ही कदम उठाए और सिविल सर्विस में कोई बड़ा फेरफार लाए। तो यहाँ से ये पूरी जो चर्चा है वो जो है आज हमारे सामने है। उसके बाद देखें तो हमें इंट्रोडक्शन में सबसे प्रथम तो व्हाट इज़ सिविल सर्विसेज के बारे में देखना है कि वो दरअसल है क्या, और आखिरी में हमें इवोल्यूशन ऑफ सिविल सर्विस देखना है with in different time periods या with in different times terms भी कह सकते हैं। देखेंगे व्हाट इज़ सिविल सर्विस से शुरू करेंगे। देखिए, civil service refers to a body of government officials who are employed in civil occupations. It's a body, यानी कि यह एक प्रकार की, एक प्रकार का संगठन है। मोटे मोटे तौर पर, not, not in a very tight meaning, मगर एक मोटे मोटे तौर पर एक समूह है, एक बॉडी है, एक संगठन है जो कि सरकार का है, सरकार के अधिकारियों का है। जैसे यहाँ लिखा है गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, एक प्रकार के ब्यूरोक्रेट्स है और जिनको सिविल ऑक्यूपेशंस के काम दिए गए हैं। प्लस जैसे जैसे यह पूरी सर्विस इवोल्व हुई तो इसका फंक्शन जो है वो भी ब्रॉडर होता गया। ठीक है, पहले के ज़माने में जो आज चीज़ें इसमें इंक्लूड है, जैसे सोसाइटी अपलिफ्टमेंट, पॉवर्टी जो है इराडिकेशन इत्यादि चीज़ें, तो वो पहले उसमें निहित नहीं थी संधि सेवाओं के फंक्शन में, उसके कार्यों में। मगर over a period of time civil services का जो फंक्शन है, उसका जो रोल है, वो उसका स्कोप धीरे धीरे बढ़ा। उसके बाद civil service servants neither political and nor judicial. Yes, they are neither political, यानी कि वे राजनीतिक नहीं है, कतई नहीं है, और साथ ही में वे न्यायिक भी नहीं है, they are not judicial as well. तो ये यहाँ बात हमें सुनिश्चित करनी होगी। ठीक है, तो ये मोटा मोटा मतलब है कि यह एक ऐसी बॉडी है जो सरकारी अधिकारियों से बनी है और जिनको सिविल ऑक्यूपेशंस उनको कुछ काम दिए गए हैं। Plus bureaucrats are actually a primary organ of any government. ठीक है, ये भी एक यहाँ से बात हमें सुनिश्चित करनी होगी, they are a primary organ of any government of any nation. फिर आगे देखें तो हमें अब इवोल्यूशन की तरफ देखना है कि इसका इवोल्यूशन एग्जैक्ट हुआ क्या। तो तीन बिंदु है, एंशियंट समय, फिर उसके बाद मध्यकाल या जो है मध्यकालीन समय, और आखिरी में आधुनिक समय। देखेंगे from ancient time Kautilya's Arthashastra, which is a very famous book, uh, stipulates seven basic elements. Yes, it stipulates seven basic elements for efficient administration of any state. किसी भी राज्य के बहुत ही असरकारक और कार्यक्षम प्रशासन के लिए अर्थशास्त्र ने सात चीज़ों का जो है एक, सात चीज़ों की एक लिस्ट दी है, एक सूची दी है, और वो होनी अनिवार्य है। देखेंगे ये मेरे सामने है। देखिए, जिनमें यह हायरार्की है पूरी, जिनमें स्वामीन होता है वो रूरल होता है, यानी कि शासक। फिर आता है अमात्य, जो एक ब्यूरोक्रेट होता है, अधिकारी होता है, या अमलदार भी कह लीजिए।
फिर जनपदा, टेरिटरी दुर्गा, फोर्टिफाइड कैपिटल, कोष ट्रेजरर या जो है उसको मेंटेन करने वाला जिसे कोषाधीश भी कहते हैं, दंड यानी कि आर्मी, मित्र यानी कि एलाई। ठीक है, तो ये सात एलिमेंट्स है जिनमें अगर आप दूसरा एलिमेंट देखें which is given in square, which is mentioned in square, is actually, uh, the bureaucratic, uh, circle, यानी कि किसी भी सरकार के लिए ब्यूरोक्रेसी होना अनिवार्य है, तभी उसका फंक्शनिंग, उसका कार्य सक्षम माना जाएगा, इफेक्टिव माना जाएगा। फिर मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन में भी हमें सिविल सर्वेंट्स का उल्लेख देखने को मिलता है इन द नेम ऑफ अध्यक्षाज एंड राजकुशाज या राजुकाज भी आप कह सकते हैं। ठीक है, तो ये दो, अ, मौर्यन समय के ब्यूरोक्रेट्स हैं। तो ब्यूरोक्रेटिक हमें जो, अ, ट्रेल मिलती है, अगर हम ट्रेस करें तो, तो वो हमें एंशिएंट समय से मिलती है, बहुत पहले के समय से मिलती है। फिर मिडिवल पीरियड आते आते मुगलों के द्वारा मनसबदारी सिस्टम का उपयोग किया गया। मनसबदारी यानी कि वो एक प्रकार का एक पूल होता है, एक प्रकार का आप कह लीजिए कि एक समूह होता है सिविल सर्वेंट्स का, जिनको अलग-अलग सेवाओं के लिए चयनित किया जा सकता है, चाहे वो सिविल सेवाएं हो चाहे वो मिलिट्री सेवाएं हो। तो ये एक प्रकार का पूल था जिसे मनसबदारी सिस्टम कहते थे, and it was prevalent in medieval period, यानी कि मध्यकालीन, अ, समय में। एंड जैसे मैंने आपको बताया, it is a pool of civil servants available for civil और मिलिट्री डिप्लॉयमेंट। फिर धीरे-धीरे आधुनिक युग आया और अंग्रेज भी भारत आ पहुंचे। ठीक है, भारत व अन्य एशियन कंट्रीज में। तो उन्होंने अब धीरे-धीरे यहाँ ब्यूरोक्रेटिक जो पूरा स्ट्रक्चर है उसको इंट्रोड्यूस करना शुरू किया, and it was introduced by Lord Cornwallis for the first time in India. फिर उसके बाद big changes were made by Lord Macaulay's report in 1835। फिर फर्दर रिफॉर्म्स आए, एंड अगर पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करें तो right now we are having open entry based on academic achievement. Yes, academic achievement यानी कि जो मेरिट है उसमें अच्छे प्रदर्शन से आप सिविल सर्विसेज में जुड़ सकते हैं। And the second one is permanency of nature, यानी कि जो नौकरियां हैं सिविल सर्विसेज की वो अपने आप में नेचर, अपने आप के नेचर में परमानेंट है, यानी कि स्थायी है। ठीक है, एक प्रकार की सिक्योरिटी है। तो यहाँ इस तरीके से यह जो पूरी की पूरी जो सनदी सेवाएं है उसका इवोल्यूशन हुआ, और आज जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं वो फुल्ली डेवलप्ड है आज के समय के अनुकूल। जैसे जैसे अभी समय आगे जाएगा तो वैसे उसमें भी स्कोप जो है वो फर्दर डेवलपमेंट उसमें देखने को मिलेगा। तो ये बात रही इवोल्यूशन की अंडर द हेडिंग इंट्रोडक्शन। अब कुछ चैलेंजेस देखनी है जो कि सिविल सर्विसेज या उसके रिफॉर्म के साथ जुड़ी हुई है, काफ़ी है। सबसे प्रथम शुरू करेंगे lack of professionalism and poor capacity building. Yes, and it's a type of structural issue. ठीक है, और पूरा का पूरा जो है वो एक, आप कह सकते हैं कि एक सामान्य भाव है। नो एक्सपर्टीज, यानी कि expertise is absent in civil servants, तो ये भी एक यहाँ आज एक चैलेंज है। पुअर कैपेसिटी बिल्डिंग, ट्रेनिंग जो होती है वो बहुत ही फास्ट होती है, इमीडिएट होती है, it should be life long, it should be career long. दूसरा रूल बुक ब्यूरोक्रेसी, यानी कि ये जो ब्यूरोक्रेट्स है वे प्रैक्टिकल कम है और बुक्स, रूल्स इत्यादि चीज़ों का, यानी कि जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स है जिनमें यह पूरी चीज़ें लिखी गई है उनका एप्लीकेशन करते हैं without concerning any type of practicality. तो ये भी अपने आप में एक चैलेंज है। और उसमें भी ये जो रूल बुक फॉलो करते हैं वो रूल बुक भी कॉलोनियल एरा की है, तो वो तो अब आप कह सकते हो कि हंड्रेड परसेंट आउटडेटेड हो गई है, एक्सपायर्ड हो गई है, तो वो भी एक प्रकार का हर्डल है, चैलेंज है। Then after lack of adequate transparency and accountability procedures. Yes, तो we can see that there is a lack of adequate transparency. अगर आप आ, किसी भी प्रकार का मुद्दा ले लीजिए which is in relation to bureaucrats, ठीक है, तो उसमें आपको ट्रांसपेरेंसी वो अकाउंटेबिलिटी दोनों ही कम देखने को मिलेगी। And in next reforms government has to ensure that there is adequate transparency and accountability as well. फिर उसके बाद देखें तो political interference is also a big challenge in India because they are highly influenced, the bureaucrats are highly influenced by political entities, by regional political entities, and in syndicate, uh, with each other they work. They work for their own well-being, for their individual well-being. फिर उसके बाद देखें तो systematic inconsistency in promotion and empanelment. Promotion तो समझ ले, अ, समझ सकते हैं कि वो, अ, एक प्रकार का, अ, जो है अपग्रेडेशन है, मगर एम्पेनलमेंट यानी कि ट्रांसफरिंग। तो there is a very systematic inconsistency which are, uh, which is experienced by these bureaucrats in our country. And after that, gradual erosion in values and ethics. Yes, and this all challenges will invite gradual erosion in values of ethics and its implementation. तो यह सारी, अ, जो समस्या है जिससे भारतीय सिविल सर्विस जूझ रही है और आगे चलकर कुछ फेरफार, कुछ सुधार समय की मांग है, ऐसा यहाँ से मैं प्रतीत होता है। फिर the next one is a component of civil service reforms. There are many components which are divided into, uh, subpoints and, uh, subpoints of the subpoints. देखेंगे सबसे प्रथम है स्ट्रक्चर।
Since independence the size of bureaucracy is increasing. Yes, since independence, government, contemporary uh, governments, they are increasing more and more number of uh, ministries, number of departments, number of uh, divisions within them. ठीक है, तो इन सारी चीज़ों की वजह से जो ब्यूरोक्रेसी है उसका नंबर, उसका वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है। More size weakens effectiveness of bureaucracy. जो असरकारिता है हमारे ब्यूरोक्रेसी की वो इस पर्टिकुलर फैक्टर से यहाँ दुर्बल होती जा रही है और ओवरऑल अगर हम आउटपुट देखें तो वो भी अपने आप में डिक्रीज ही होगा। Huge exchequers on tax payer, yes, जैसे जैसे नंबर ऑफ जो ब्यूरोक्रेट्स है वो बढ़ते जाएँगे तो उनकी सैलरी, उनके पेंशन इत्यादि चीज़ें जो है वो यहाँ टैक्स पेयर के जो पैसे है उनमें से ही भरी जाएगी, उन, उनमें से ही दे दे दी जाएगी एज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो ये भी एक अपने आप में स्ट्रक्चर जो है वो बहुत ही वाइजली बढ़ाना चाहिए और सिस्टमेटिकली बढ़ाना चाहिए ताकि कम से कम यहाँ एक्सचेकर्स के ऊपर दबाव बने एंड जो इफेक्टिवनेस है पूरी ब्यूरोक्रेसी की वो भी जो है वायोलेट ना हो या कम ना हो। फिर रिक्रूटमेंट की बात करें तो rationalisation of service, yes, rationalisation and harmonisation both are need of hour. ठीक है, सरकार को अच्छी तरीके से देखना होगा और जहाँ जहाँ जितने अधिकारियों की ज़रूरत है उतने अधिकारी ही रखने होंगे पूरी चेन में, पूरी हायरार्की में। आज हमें एक्सेसिवनेस देखने को मिलती है, अलग-अलग छोटे-छोटे मिसलेनियस डिपार्टमेंट्स के लिए अलग-अलग अधिकारी होते हैं, तो यहाँ कोऑर्डिनेशन का भी एक अपने आप में चैलेंज उत्पन्न होता है। तो इस पर्टिकुलर मुद्दे से यानी कि रेशनलाइजेशन एंड हार्मोनाइजेशन से कोऑर्डिनेशन जो है उसका भी जो समस्या है वो, वो भी कम हो जाएगी। एनकरेज लेटरल एंट्री यानी कि experts, we need experts of different field. ठीक है, तो उनको यहाँ आने के लिए एक प्रकार से प्रोत्साहन देना भी अनिवार्य है। फिर कैपेसिटी बिल्डिंग की बात करें तो करियर की बात आएगी, ट्रेनिंग की बात आएगी, तो the training should be comprehensive, yes, plus it should be life long या करियर लॉन्ग कहना उचित है। Training should be on district by district basis, yes, so it can be customized according to the uh, special need of particular district. And reforming and restructuring HRM यानी कि human resource मैनेजमेंट, ठीक है, we need to reform and restructure, यानी कि जो इंसेंटिव्स है, जो प्रमोशंस है, जो मोटिवेशन है, वो सारी चीज़ के ऊपर भी हमें ध्यान रखना होगा और एक आधुनिक तरीके से देना होगा। फिर उसके बाद जो मुद्दा है वो कहता है कि परफॉर्मेंस एंड प्रमोशन, यानी कि यहाँ इवोल्यूशन की बात आई, मूल्यांकन करने की बात आई, institute goal setting and tracking जो आज एब्सेंट है हमारे मैकेनिज्म में, ठीक है। आज जो चल रहा है वो चल रहा है, मगर कोई भी उद्देश्य को तय करना फिर उसको जो है अचीव करना, वो मैकेनिज्म भारत में नहीं देखने को मिलता। सो यहाँ कहा गया है कि वन नीड टू इंस्टीट्यूट। फिर उसके बाद एक स्पैरो करके प्रोग्राम है जो अपने आप में smart performance appraisal report recording online window है, यानी कि जो अधिकारी है उनके जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस यहाँ रिकॉर्ड किए जाएंगे and it will be public, ठीक है। तो एक प्रकार से कॉम्पिटिटिव माहौल बनाने का प्रयास यहाँ किया गया है ताकि जो कार्यक्षमता है वो भी बढ़े, असरकारिता है वो भी बढ़े। फिर compulsory retirement for under performer performer officer, yes, retirement जिनकी ड्यू है पाँच सात वर्ष में और उनका परफॉर्मेंस जो है वो लगातार खराब होता जा रहा है, तो ऐसे अधिकारियों को जो है एक प्रकार से रिटायरमेंट दे देना चाहिए या उसके लिए लेना अनिवार्य बनाना चाहिए। And the incentivise the whole work, ठीक है, ऐसे गोल्स के लिए, टारगेट्स के लिए उनके अचीवमेंट पर अधिकारियों को इंसेंटिवाइज करना चाहिए, तो उनका मोरल भी, उनका स्पिरिट भी बना रहेगा। तो so this is performance and promotion हम लोग कह सकते हैं। फिर professionalism and modernity, changing needs in time of globalisation, the role of state has changed. Yes, आज भूमंडलीकरण का समय है तो यहाँ राज्य वो राज्य के अलग अलग जो अंग है उनका कार्य भी या कार्य का स्वभाव जो है वो थोड़ा बदला है। Specialist should be at policy framing level, जो एक्सपर्ट्स है उनको पॉलिसी फ्रेमिंग लेवल पर रहना चाहिए और जो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन लेवल है वहाँ सिविल सर्वेंट्स को रहना चाहिए। आज भारत में परिस्थिति यह है कि पॉलिसी फ्रेमिंग लेवल पर भी जो है आईएएस, जो आईएएस के अधिकारी है यानी कि सिविल सर्वेंट्स है, वहीं पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन लेवल पर भी वही है, मगर उनका जो वास्तविक काम है, जो जो वे करना जानते हैं वो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन लेवल का है, नहीं कि फ्रेमिंग लेवल का। वहाँ एक्सपर्ट्स के लिए जगह खाली कर देनी चाहिए। Reforms and e governance, yes, digital युग है तो यहाँ इसका भी लाभ लेकर ई गवर्नेंस के रास्ते पर यहाँ सरकार को चलना चाहिए, जो चलने का प्रयास कर रही है with different programs such as centralised public grievance redressal and monitoring system, यानी कि सब कुछ online real time. Implementation of e office, government office है उनको शत प्रतिशत इलेक्ट्रॉनिक बनाना, यानी कि कोई भी व्यक्ति हो अगर उसे गवर्नमेंट की ज़रूरत पड़े गवर्नमेंट ऑफिस की, तो वो वहाँ विजिट किए बिना अपने घर बैठ कर ही अपने मोबाइल से, कंप्यूटर से, इंटरनेट की मदद से कोई भी काम कर सकता है। तो ये ई ऑफिस का एक उद्देश्य है। Prompt delivery of service, yes, they need to focus on delivery of services. Delivery जो है वो यहाँ एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। तो ये सारी चीज़ें जो हमने देखी वो यहाँ हम लोग प्रोफेशनलिज्म एंड मॉडर्निटी में देख सकते हैं। अब आखिरी बात रही अकाउंटेबिलिटी की। काफ़ी सारी प्रकार की अकाउंटेबिलिटी होती है। अकाउंटेबिलिटी को हिंदी में जवाबदेही कहा जाता है, जो जिम्मेदारी से थोड़ी भिन्न है। देखेंगे सिविल सर्वेंट्स को किन-किन प्रकार की जवाबदेही होती है या होनी चाहिए। सबसे प्रथम political and public, financial, professional, managerial, judicial and legal. ठीक है, तो उनका जो जीवन है अपने आप में वो अपना जीवन नहीं है, वो पहले तो राष्ट्र का जीवन है, समाज का जीवन है। यह क्वालिटी के साथ उनको, अ, जो है सिविल सर्वेंट, अ, सर्वेंट्स बनना चाहिए, ऐसा यहाँ इन अकाउंटेबिलिटी के मुद्दों को देख के हमें प्रतीत होता है। तो ये सारे कुछ मुद्दे हैं जो अपने आप में हमारे मेंस आंसर राइटिंग के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। ठीक है, तो ये बात रही कंपोनेंट्स ऑफ सर्विस रिफॉर्म्स की। अब देखें तो हमें चेंज माइंडसेट देखना है, चेंजिंग माइंडसेट। ठीक है, जो आज दिन तक हम लोग समझते आए थे वो अब धीरे-धीरे इस बदलते युग में रोल जो है वो बदल गया है और हमें हमारी समझ को भी बदलना चाहिए। देखेंगे आज दिन तक क्या था, आगे क्या होना चाहिए। कमिटमेंट टू सिविल सर्विसेज, मगर ये कमिटमेंट आज जो सिविल सर्विस का है वो आगे चलकर पब्लिक सर्विस का होना चाहिए, जनसेवा। Core values, integrity and neutrality. अब कोर वैल्यूज में integrity, impartiality and delivery, because delivery is a very main feature. Precedent follower and precedent creator. Work exclusively in the policy and ministerial support roles. Work varies role between operations, policy, specialist skills and ministerial support. देखिए ये कितना ब्रॉडर अब स्कोप इसका जो है सिविल सर्वेंट्स का वो हमें होता दिख रहा है। Aim to lead the development of a major policy area while aims to, uh, deliver the outcomes of major policy area. Yes, ठीक है, आउटकम्स जो है डिलीवरी की बात अब यहाँ करनी है, अब उसका महत्व है। ट्रेनिंग फास्ट स्ट्रीम, बट यहाँ अब धीरे-धीरे ट्रेनिंग जो है उसका स्वभाव भी बदलना पड़ेगा। Uh, it should be more comprehensive and a career long development program. Orientation status quo, एंड ओरिएंटेशन जो है इसका चेंज एंड मोनोपोलिस्टिक, यहाँ Competitive. ठीक है, तो इस तरीके से नज़रिया हमें बदलना पड़ेगा सिविल सर्वेंट्स का, सिविल सर्विसेज का हमारे भारत में, तब जाके उसकी जो असरकारिता है वो उसकी कार्य क्षमता है उसमें हमें बढ़ावा देखने को मिलेगा। सो यह पूरी चीज़ें थी जो आज मैंने आपको कहनी थी, हमने चर्चा की। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले दिन एडिटोरियल के एक अच्छे वो महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ, ऐसे ही संशोधन हुआ उसके विश्लेषण के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, देखते रहिए ग्रोथ मोड UPSC। शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे, जय हिंद।